Friends, welcome to my channel. आज हम जैसे थर्टी फाइव चेस्ट की कटोरी ब्लाउज़ की हमने ये cutting दिख आ, मैंने आपको cutting दिखाई थी। तो अभी यहाँ पे हमने ये मेजरमेंट के ऊपर हमें ये थर्टी फाइव चेस्ट का princess cut blouse की cutting कैसे करते हैं ये देखते हैं। तो चेस्ट है थर्टी फाइव इंचेस, लंबाई है साढ़े तेरह इंच, गला फ्रंट साइड का छः इंच, बैक साइड का नौ इंच, शोल्डर है हमारा बारह इंच, बाजू की लेंथ है हमारी सिक्स इंच और बॉटम है इसका बारह इंच। तो इसका हाफ लिया हमने छः इंच। अब इसकी cutting कैसे करते हैं ये देखते हैं। यहाँ पे हम princess cut blouse की cutting करने वाले हैं। तो पहले हम इसकी लंबाई लेते हैं। लंबाई है हमारी साढ़े तेरह इंच, तो हम साढ़े चौदह इंच लेंगे, यानी कि एक इंच प्लस करेंगे सिलाई मार्जिन के लिए। तो यहाँ पे हमें साढ़े चौदह इंच लेनी है। साढ़े चौदह इंच पे एक मार्किंग करते हैं। यहाँ पे हमें चेस्ट का वन फोर्थ लेना है। पौने नौ इंच हम चेस्ट का वन फोर्थ लेते हैं। इसके आगे हमें डेढ़ इंच लेना है। यहाँ पे हमें ये डेढ़ इंच लेना है। यहाँ पे भी हमें इस तरह से ये पौने नौ इंच पे एक मार्किंग करनी है। चेस्ट का वन फोर्थ, चेस्ट का वन फोर्थ जो है इसके ऊपर मार्किंग करनी है और इसके आगे हमें डेढ़ इंच लेना है इस तरह से। अभी यहाँ पे हमें एक्स्ट्रा जो पेपर है इसे हमें कट करना है। अभी यहाँ पे हमें क्या करना है, जैसे यहाँ पे हमारी ये लंबाई है और यहाँ पे हमारी ये चौड़ाई है। यहाँ पे हमें ढाई इंच पे गले का मार्किंग करना है। ढाई इंच पे हमने गले का मार्किंग किया है। शोल्डर का हाफ लेना है हमें छः इंच, बारह इंच हमारा शोल्डर है तो उसका हाफ लेना है। यहाँ पे हमने पौने नौ इंच पे चेस्ट का मार्किंग किया है, चेस्ट का वन फोर्थ। इसके आगे हमने डेढ़ इंच लिया है सिलाई मार्जिन के लिए। यहाँ पे हमें छः इंच पे एक मार्किंग करनी है इस तरह से ये मार्किंग करनी है। यहाँ पे हमें फ्रंट साइड का नेक जो है छः इंच वो लेना है। यहाँ पे हमें छः इंच पे एक मार्किंग करते हैं इस तरह से। और यहाँ पे हमें फ्रंट साइड की जो गोलाई है वो देनी है। जैसे फ्रंट साइड की गोलाई देंगे हम डेढ़ इंच पे और बैक साइड की गोलाई आएगी हमारी दो इंच पे। तो यहाँ पे हमें ये फ्रंट साइड की गोलाई है वो देनी है। यहाँ पे भी हमें गले के लिए राउंड शेप देना है।
अभी यहाँ पे हम Princess cut blouse की cutting कर रहे हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, ये जो शोल्डर है, शोल्डर का हमें सेंटर निकालना है। पौने दो इंच हम शोल्डर का सेंटर निकालते हैं। सेंटर के बिल्कुल सामने यहाँ पे हमें एक मार्किंग करनी है। यहाँ पे हमने जो सेंटर लिया है, सेंटर के बिल्कुल सामने यहाँ पे हमें एक मार्किंग करनी है। मार्किंग के ऊपर यहाँ पे हमें ये साढ़े चार इंच लेना है। इस तरह से हमें ये साढ़े चार इंच लेना है। तो यहाँ पे हमने ये साढ़े चार इंच लिया है। इस साइड में हमें सवा इंच लेना है और दूसरे साइड में भी हमें सवा इंच लेना है। अब ये दोनों साइड के सवा सवा इंच जो है, ये हमें इस तरह से साढ़े चार इंच में ज्वाइन करने हैं। ये सवा सवा इंच जो है, यहाँ पे हमें साढ़े चार इंच में हमने ये इसको मिला दिया है। अभी यहाँ पे हमने ये सीधा सा साढ़े चार इंच लिया है, इसे हमें इस तरह से ये आर्मोल में ज्वाइन करना है। ये हम princess cut blouse cutting कर रहे हैं, इसलिए हमें ये आर्मोल में ज्वाइन करना पड़ता है। अभी यहाँ पे हमें इसकी cutting करनी है। यहाँ पे हमें गले की cutting करनी है। यहाँ पे जो सवा सवा इंच हमने लिया है, इसको कट करेंगे। यहाँ पे भी हमें इसको इस तरह से कट करना है। यहाँ पे हमने इसको इस तरह से कट किया है। अभी यहाँ पे हमारी ये फ्रंट साइड है। अब ये जो दोनों पार्ट हैं, इसे हमें दूसरे पेपर पर बढ़ाने पड़ते हैं। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे हमने ये शोल्डर का सेंटर निकाला था, सेंटर पे एक मार्किंग किया था। यहाँ पे हमने साढ़े चार इंच लिया था, इस साइड में सवा इंच और इस साइड में सवा इंच। जैसे इस साइड में दोनों साइड में हमने सवा सवा इंच बढ़ाया था तो अब आ, आपको क्या करना है, जैसे इसके अपोजिट साइड से सवा इंच बढ़ाने हैं। जैसे इस साइड से सवा इंच बढ़ाते हैं और इस साइड से सवा इंच बढ़ाते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, पहले हम ये पार्ट को इस तरह से रखते हैं और यहाँ पे हमें सवा इंच पे एक मार्किंग करनी है। सवा इंच पे मार्किंग करने के बाद यहाँ पे हमें इसको इस तरह से रखना है। क्रॉस में रखेंगे, ऊपर के साइड में गले के साइड में नहीं बढ़ाते, नीचे के साइड में ही हमने सवा इंच बढ़ाया है। अभी यहाँ पे हमें ये जैसा है वैसा ही इस तरह से हमें ये निकालना है। इस तरह से हमें इसका मार्किंग किया है। अभी यहाँ पे हमने ये जो मार्किंग किया है, मार्किंग के ऊपर हमें इसकी cutting करनी है।
इस तरह से हमने इसको कट किया है। अब दूसरा जो पार्ट है, जैसे ये जो पार्ट है, इसे भी हमें दूसरे पेपर पर बढ़ाना है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, इस तरह से दूसरा जो पार्ट है, जैसे इस साइड से हमने सवा इंच बढ़ाया था तो अब इसके अपोजिट साइड से हमें सवा इंच बढ़ाना है। यहाँ पे भी हमें इस तरह से सवा इंच पे एक मार्किंग करनी है। सवा इंच पे मार्किंग करने के बाद यहाँ पे हमें इसको क्रॉस में रखना है। ऊपर के साइड में नहीं बढ़ाते, नीचे के साइड में ही हमने ये सवा इंच लिया है। और यहाँ पे ये जैसा है वैसा ही हमें निकालना है। इस तरह से हमें ये जैसा है वैसा ही हमने निकाला है। अब यहाँ पे हमें इसकी cutting करनी है। अभी यहाँ पे हमने जो मार्किंग किया है उसी तरह से हमें इसकी cutting करनी है। यहाँ पे भी हमें इसको इस तरह से क्रॉस में कट करेंगे। अभी यहाँ पे हमें जैसे ये जो आर्मोल है, आर्मोल को हमें क्रॉस में नापना है। इस तरह से हमें इसको रखना है और इसे क्रॉस में नापना है। जैसे पौने आठ इंच हमारा ये आर्मोल आता है। तो यहाँ पे हमें इसकी स्लीव्स की cutting करनी है। पौने आठ इंच हमारा आर्मोल आता है तो हमें सवा आठ इंच लेना है। यहाँ पे जो एक्स्ट्रा पेपर है इसे हमें कट करना है। इस तरह से हमने इसको कट किया है। यहाँ पे हमारी ये बंद बाजू जो है वो अपने साइड में ली है। जितकी जितनी आपकी स्लीव्स की लंबाई होगी उसमें आपको डेढ़ इंच प्लस करना है। यहाँ पे भी हमें एक सीधी लाइन खींचनी है और यहाँ पे हमें तीन इंच पे एक मार्किंग करनी है। तीन इंच पे मार्किंग करने के बाद यहाँ पे हमें एक इंच लेना है इस तरह से और यहाँ पे भी हमें एक इंच लेना है।
और यहाँ पे हमें क्या करना है, जैसे ये स्लीव्स का जो शेप है वो देते हैं, इस तरह से हमें ये स्लीव्स का शेप देते हैं। दूसरा जो शेप है, जैसे एक इंच में से निकाल के इस तरह से हमें इसको लेना है। और यहाँ पे हमें स्लीव्स का जो बॉटम है छः इंच, हम छः इंच पे मार्किंग करेंगे। इसके आगे आपको डेढ़ इंच लेना है, साढ़े सात इंच। तो यहाँ पे हमें इसकी cutting करनी है। यहाँ पे अभी हमें ये जो फ्रंट साइड है इसे हमें इस तरह से कट करना है। इस तरह से हमने ये कट किया है। तो यहाँ पे हमने ये princess cut blouse की आपको cutting करके दिखाई है। जैसे थर्टी फाइव चेस्ट की ये princess cut blouse के ये cutting है, यहाँ पे ये स्लीव्स की cutting है। तो यहाँ पे मैंने जैसे कटोरी ब्लाउज़ की आपको cutting दिखाई थी थर्टी फाइव चेस्ट की, तो यहाँ पे मैंने आपको ये princess cut blouse की cutting आपको दिखाई है। तो अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो मेरे वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching this video.